नमस्कार, सनशाइन क्लासेस जरीडीह में आपका स्वागत है। मैं VIVEK VERMA आपका स्वागत करता हूं। सभी शिक्षक साथियों को सनशाइन क्लासेस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। मैंने वादा किया था कि मैं आपके बीच जेटेट और सीटेट की पढ़ाई लेके आऊँगा। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको नोटिफिकेशन पता होगा कि सितंबर तक जेटेट की परीक्षा होने की संभावनाएँ हैं और सीटेट की परीक्षाएँ तो हर हर हमेशा सिक्स मंथ में होती रहती है। तो अगर हम तैयारी जारी रखें तो आसानी से हम इन दोनों एग्ज़ाम्स को क्लियर कर सकते हैं। तो आज हम लोग पहले क्लास को लेके आए हुए हैं और पहले क्लास में हम लोग जेटेट और सीटेट दोनों लगभग लगभग सिलेबस सेम है, उसके सिलेबस को समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि जब तक हमें सिलेबस नहीं पता होगा कि पढ़ना आखिर क्या है तो हम बेवजह कैसे पढ़ते चले जाएं। तो सबसे पहले हम लोग सिलेबस पर डिस्कशन करेंगे, फिर सिलेबस में एक एक पार्ट के अलग अलग अंश को डिस्कस करेंगे कि बाल विकास शिक्षा शास्त्र में, हिंदी भाषा या अंग्रेजी भाषा में, जनजातीय या क्षेत्रीय भाषा में और पर्यावरण या गणित अध्ययन में या तो फिर विज्ञान में हमें क्या-क्या पढ़ना है, उसके एक एक पार्ट का अलग-अलग अध्ययन करेंगे। पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे उसके पार्ट का, फिर अलग-अलग अध्ययन शुरू करेंगे, फिर उसके रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे और फिर हम लोग क्यूज के माध्यम से भी इसका डिस्कशन का जो है रिवीजन, रिवीजन करेंगे। आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ प्रत्येक दिन रात आठ बजे से रात नौ बजे तक पूरे एक घंटा तक क्यूज प्रतियोगिता कराई जाती है, जहां जेटेट और सीटेट के क्वेश्चन दिए जाएंगे। आप अपने पढ़ाई को चेक करेंगे, आप कितना पढ़ रहे हैं उसे जांच करेंगे, उसके माध्यम से आप वहां आंसर देके आपको पता चलेगा कि हम जो पढ़ रहे हैं हमारे मनोमस्तिष्क में बैठ रही है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का क्लास। आज हम लोग जेटेट और सीटेट के सिलेबस को कवर करेंगे। ये सिलेबस कैसा रहेगा, क्या पूछेगा, कितना नंबर का पूछेगा, किससे पूछेगा, किस तरह पूछेगा, कितना टाइम हमें मिलेगा, कैसे कवर करना है, इन सारे बातों पर चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये पेपर वन का डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग। पेपर वन आपको पता है वन टू फाइव के लिए होता है। जो स्टूडेंट्स डीएलएड किए हैं, जो अभ्यर्थी डीएलएड किए हैं या बीएड किए हुए हैं, आपको पता है, या बहुत सारे और कोर्सेस होते हैं जिनसे टीचर बनाया जा सकता है। तो हम लोग के पास दो ऑप्शन होता है, या तो फिर आप वन से फाइव तक का एग्ज़ाम भरिए या सिक्स टू एट तक का एग्ज़ाम भरिए, टेट का एग्ज़ाम दीजिए, या फिर दोनों दीजिए, वन टू फाइव दीजिए या सिक्स टू एट दीजिए, दोनों दीजिए एक साथ, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बीएड करिए हुए स्टूडेंट्स सिर्फ सिक्स टू एट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, डीएलएड किए हुए वन टू फाइव और सिक्स टू एट दोनों एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो हम लोग दोनों के सिलेबस को अलग-अलग डिस्कशन करेंगे। पहले हम लोग आज पेपर वन का डिस्कशन करते हैं। पेपर वन जो है क्लास वन टू फाइव के लिए होता है और क्लास वन टू फाइव के लिए पेपर वन होता है। इसमें कुल अगर समय की बात किया जाए तो डेढ़ सौ मिनट मिलता है। कितना? डेढ़ सौ मिनट। उसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो अढ़ाई घंटे का समय हमें दिया जाता है। सबसे खास बात क्या है कि अभी तक सी टेट और जे टेट वाले एग्जाम्स में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप इस चीज़ को, इस चीज़ का जो डर है कि अदर कंपटीशन एग्जाम में या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होता है, वो इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप गलत आंसर अगर टिक लगाइएगा तो आपका मार्क्स नहीं कटेगा, एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं कटेगा। तो आपको ये छूट मिलती है कि आप अगर डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछ रहा है तो डेढ़ सौ क्वेश्चन को ही टिक लगा के आएँ। इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आप उसमें से एक क्वेश्चन छोड़ दें, ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है, ये क्वेश्चन छोड़ देते हैं, ये क्वेश्चन में हल्का सा कन्फ्यूजन, ये क्वेश्चन छोड़ देते हैं, ये इसमें कन्फ्यूजन नहीं है। तो ये इसलिए कर रहा है क्योंकि हमें बच्चों की मनोवैज्ञानिक परिस्थितियों को समझना है, हमें बच्चे के मनोमस्तिष्क को समझना होता है। तो उस दौरान बहुत सारी छोटी-मोटी गलतियां होती है, इसके लिए नेगेटिव मार्क्स अभी तक तो नहीं दिया है। आगे आने वाले सिलेबस में हम, आगे आने वाले अगर प्रोस्पेक्टस निकलता है तो उसमें क्या होता है इसके बारे में बाद में डिस्कशन करेंगे।